सो फाइनली आज हम इस वीडियो में Guitar Modes के बारे में बात करेंगे, जिसे आप Musical Modes भी कह सकते हैं। तो मोड बेसिकली एक म्यूजिक Theory का पार्ट है और आप चाहे कोई भी इंस्ट्रूमेंट बजाते हो या फिर आप एक वोकलिस्ट हो, आपके लिए Modes का ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल सेम रहेगा हर एक इंस्ट्रूमेंट पे। And this is not just limited to guitar. And I think अगर आप एक अच्छा म्यूजिशियन बनना चाहते हैं तो आपको Modes के बारे में बहुत ही अच्छा नॉलेज होना चाहिए। And as a guitar player आपको Modes कुछ और चीज़ों में भी हेल्प कर सकता है, जैसे कि आपको, अ, fretboard को विजुअलाइज करने में हेल्प कर सकता है। जब आप improvise या फिर सोलो करते हैं तो आप होल fretboard में बहुत ही फ्रीली improvise कर सकते हैं। Modes आपके जो म्यूजिकल नॉलेज और अंडरस्टैंडिंग है उसे भी एनहांस करता है, आपको एक बेटर कंपोजर बनाता है और आपको कॉर्ड्स फाइंड करने में भी हेल्प करता है। तो आप समझ ही सकते हैं Modes कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पर शुरू शुरू में Modes, अ, लोगों को काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड लगता है, जो कि ये है नहीं, बट I believe लोगों को ये कॉम्प्लिकेटेड लगता है इसलिए क्योंकि Modes के ऊपर कोई भी अच्छा सा एक्सप्लेनेशन वीडियो अवेलेबल नहीं है यूट्यूब पर, स्पेशली इन हिंदी। मैंने भी शुरू शुरू में हज़ारों वीडियो देख के ही Modes सीखा था और after watching thousands of videos मुझे फिर जाके थोड़ा सा ग्रास्प हुआ कि Modes क्या है और ये हमें क्यों सीखना चाहिए और ये हमारा गिटार प्लेइंग में किस तरह से हेल्प कर सकता है। But I can promise you that कि आज के ये वीडियो देखने के बाद आपको Modes के ऊपर कोई भी दूसरा वीडियो देखने का जरूरत नहीं होगा। By the end of this video आपको Modes के ऊपर जो भी चीज़ें जानना जरूरी है वो सभी आपको बहुत ही अच्छे से पता चल जाएगा। इस वीडियो को मैं दो पार्ट में डिवाइड कर रहा हूं। पहले पार्ट में जो कि आज का इस वीडियो है, इसमें हम Modes का जो Theory है उसे समझेंगे और फिर मेरा जो अगला वीडियो होगा नेक्स्ट वीडियो में मैं Modes का प्रैक्टिकल यूज दिखाऊंगा इन गिटार। तो आपको ये दोनों वीडियो ही बहुत ही अच्छे से देखना होगा, किसी भी पार्ट को आपको स्किप नहीं करना है। पर हो सकता है ये बहुत ही एक लंबा वीडियो हो जाए, लेकिन I urge you to watch this video till the end, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही फायदेमंद होने वाला है। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को सिर्फ एक रिमाइंडर देना चाहूंगा कि मैंने इससे पहले मेरे चैनल पे म्यूजिक Theory के बेसिक नॉलेज के ऊपर बहुत सारा वीडियोस ऑलरेडी बना के रखा है। तो अगर आपने वो वीडियोस अभी तक नहीं देखा है तो, अ, मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप लोग वो वीडियो भी पहले देख लीजिए, क्योंकि मोड समझने के लिए आपका जो बेसिक अंडरस्टैंडिंग है म्यूजिक Theory का वो बहुत ही क्लियर होना चाहिए। और अगर आपका जो बेसिक फंडामेंटल म्यूजिक Theory का नॉलेज है वही स्ट्रांग नहीं है तो आपको मोड समझने में काफ़ी दिक्कतें आने वाला है। तो अगर आप मेरे चैनल पे जाएंगे तो आपको वहाँ पे एक प्लेलिस्ट मिल जाएगा जहाँ पे आपको मेरे सभी प्रीवियस, अ, म्यूजिक Theory lesson का वीडियोस मिल जाएगा। पर इस वीडियो में भी मैं क्विकली आपको एक ओवरव्यू दे देता हूँ ताकि आपको समझने में आसानी हो। तो मैंने कहा था कि म्यूजिक में नोट से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है इंटरवल, क्योंकि आप कौन सा नोट बजा रहे हैं और किस नोट के रेस्पेक्ट में बजा रहे हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है म्यूजिकल फील जनरेट करने के लिए। तो ये पहले आप ध्यान दीजिए Intervals are much more important than the actual notes. जैसे कि अगर आप जी नोट से ए नोट को बजाएंगे तो जो फील जनरेट होगा, आप अगर ए नोट से बी नोट को बजाएंगे तो भी सेम ही फील जनरेट होगा, सिर्फ थोड़ा सा हायर पिच में, क्योंकि यहाँ पे जी, ए और बी ये तीनों नोट मायने नहीं रखता है। ये मायने रखता है कि जी से ए के बीच में वन स्टेप का इंटरवल है और ए से बी नोट के बीच में भी वन स्टेप का ही इंटरवल है। तो जब आप जी से ए नोट को बजाएंगे तो जो साउंड होगा, ए से अगर बी नोट को बजाएंगे तो भी आपका जो साउंड होगा वो बेसिकली सेम होगा, सिर्फ थोड़ा सा हायर पिच में। So this is the basic understanding of intervals. लेकिन अगर आप जी से ए नोट बजाते हैं और वहीं पे ए से ए शार्प बजाते हैं तो दोनों का जो मेलोडी होगा वो सेम नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे नोट्स भी अलग है और नोट्स के बीच का जो इंटरवल्स है वो भी अलग हो जा रहा है। जी से ए के बीच में वन स्टेप का इंटरवल है, लेकिन ए से ए शार्प के बीच में हाफ स्टेप का इंटरवल है। तो आप समझ सकते हैं इंटरवल चेंज हो जाने पे आपका जो एक्चुअल मेलोडी है वो भी चेंज हो जाता है। तो इस पॉइंट को आप पहले से ही ध्यान में रखिए, ये हमें मोड समझने में बहुत ही हेल्प करेगा। और इंटरवल भी दो तरह का होता है, एक तो है एक्चुअल नोट का इंटरवल और एक होता है टाइम का इंटरवल, मतलब आप एक नोट से दूसरा नोट में जाने के बीच में कितना टाइम ले रहे हैं। अगर एक सिचुएशन में एक नोट से दूसरे नोट पे जा रहे हैं कम समय में और दूसरा सिचुएशन में एक नोट से दूसरे नोट में जा रहे हैं ज्यादा टाइम लेके, तो दोनों का जो मेलोडी है, हालांकि दोनों में ही सेम नोट्स बज रहा है, लेकिन फिर भी टाइम इंटरवल डिफरेंट होने की वजह से दोनों अलग साउंड करेगा। तो इंटरवल दो तरह का हो गया, एक नोट का इंटरवल और एक है टाइम का इंटरवल। तो जो नोट्स का इंटरवल था, एक था होल टोन या फिर होल स्टेप और एक था सेमीटोन या फिर हाफ स्टेप। तो एक नोट से उसके ठीक एडजेसेंट नोट के बीच में जितना डिस्टेंस होता है उसे हम कहते हैं सेमीटोन या फिर हाफ स्टेप, और दो हाफ स्टेप के डिफरेंस को हम कहते हैं एक होल स्टेप या फिर होल टोन का डिफरेंस। मतलब जब दो नोट के बीच में एक और नोट रहता है तब हम उस डिफरेंस को कहते हैं एक होल स्टेप या फिर होल टोन का इंटरवल। और हमें पता है म्यूजिक में टोटल बारह नोट्स होते हैं, जो है A, A sharp, B, C, C sharp, D, D sharp, E, F, F sharp, G और जी शार्प। और इन बारह नोटों को हम एक जनरलाइज्ड नाम भी देते हैं जिसे कहते हैं क्रोमैटिक स्केल। तो क्रोमैटिक स्केल में जिस नोट से हम स्केल को शुरू करते हैं उसे कहते हैं रूट, फिर उसके बाद आता है माइनर सेकेंड, फिर मेजर सेकेंड, फिर minor third, major third, perfect fourth, augmented fourth या फिर डिमिनिश्ड फिफ्थ, फिर उसके बाद perfect fifth, minor sixth, major sixth, minor seventh और मेजर सेवेंथ, और फाइनली दूसरे ऑक्टेव का रूट वापस आता है। और हमें मेजर स्केल भी इस क्रोमैटिक स्केल से ही मिलता है। जब आप क्रोमैटिक स्केल से रूट, मेजर नोट्स और परफेक्ट नोट्स को ले लेते हैं तो आपका मेजर स्केल फॉर्म होता है। तो एक मेजर स्केल में जो नोट्स रहता है वो है root, major second, major third, perfect fourth, perfect fifth, major sixth और मेजर सेवेंथ। ये सात नोट रहता है मेजर स्केल में, और मेजर स्केल को कहते हैं हम एक डायटोनिक स्केल। तो मेजर स्केल में सात नोट होने के वजह से मेजर स्केल के सातों मोड में भी सात नोट ही रहेगा और ये सभी मोड भी डायटोनिक स्केल्स होगा। So there are seven modes starting from each note of the major scale. तो अभी मैं पहले आपको ये सात मोड का नाम बता देता हूँ और मैं जिस ऑर्डर में आपको बताऊंगा आपको उसी ऑर्डर में इन modes को याद रखना है।
तो जो पहला मोड है उसे हम कहते हैं आयोनियन मोड, फिर उसके बाद आता है डोरियन, फिर उसके बाद फ्रिजियन, फिर उसके बाद लिडियन, फिर मिक्सोलिडियन, फिर एओलियन और आखिर में लोक्रियन। तो सातों मोड हो गया Ionian, Dorian, Phrygian, Lydian, Mixolydian, Aeolian and Locrian. मैं फिर से बता रहा हूं, इसे आप इसी ऑर्डर में याद रखिए। यहाँ पे हमारे पास तीन मेजर मोड है जो है आयोनियन, लिडियन और मिक्सोलिडियन। तीन माइनर Modes है जो है एओलियन, डोरियन एंड फ्रिजियन, और एक है डिमिनिश्ड मोड जो है लोक्रियन। ये जो सभी नाम हैं Ionian, Dorian, Phrygian, Lydian, Mixolydian, Aeolian and Locrian, ये सभी ग्रीक नेम्स है। तो ये नाम सुन के ही आप घबराइए मत, ये उतना कॉम्प्लिकेटेड कुछ चीज़ नहीं है, ये सिर्फ इनके नाम है जो आपको याद रखना है। और मैं आपको इसी ऑर्डर में याद रखने के लिए कह रहा हूँ क्योंकि इसी ऑर्डर में आपके इंस्ट्रूमेंट में, चाहे वो आप गिटार बजा रहे हो या फिर पियानो या फिर कोई दूसरा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बजा रहे हो, तो इन सभी इंस्ट्रूमेंट में इसी ऑर्डर में ये Modes लेड आउट रहता है। तो इसी ऑर्डर में आप ये Modes अगर याद रखेंगे तो आप जब आपका इंस्ट्रूमेंट प्ले करेंगे तो आपको प्ले करने में काफ़ी हेल्प होगा। लेकिन इन Modes का जो म्यूजिकल ऑर्डर है वो डिफरेंट है और हम उसके बारे में बाद में डिटेल में बात करेंगे। तो फिलहाल के लिए आप सिर्फ इस ऑर्डर को याद रखिए। और म्यूजिकल ऑर्डर से जो मैं कहना चाहता हूँ वो है कि कौन सा मोड कितना ज़्यादा हैप्पियर साउंडिंग है या फिर ब्राइटर साउंडिंग है और कौन सा मोड कितना ज़्यादा डार्कर साउंडिंग है, तो उसका ऑर्डर इस ऑर्डर से थोड़ा सा अलग है और वो जब हम Modes को डिटेल में सीखेंगे तो आपको वो पता चल जाएगा। लेकिन यहाँ पे आपको सिर्फ इतना जानना है कि जब एक स्केल में जितना ज़्यादा माइनर नोट्स बढ़ेगा उतना ही वो स्केल डार्कर साउंडिंग होते जाएगा, और जब एक स्केल में मेजर नोट्स और शार्प नोट्स रहते हैं तो वो स्केल यूजुअली हैप्पियर साउंडिंग होता है। लेकिन इस शार्प नोट से आप जो एक्चुअल नोट का नाम है उसके साथ इसे कंफ्यूज मत कीजिए। सी शार्प, डी शार्प ये नोट्स के नाम हैं। और यहाँ पे मैं जो शार्प नोट के बारे में बात कर रहा हूँ वो है मेनली दी इंटरवल्स, जैसे कि ऑगमेंटेड फोर्थ नोट को आप कह सकते हैं एक शार्प फोर नोट। तो किसी एग्जाम्पल में अगर डी शार्प आपके परफेक्ट फोर्थ नोट है तो ई होगा आपका शार्प फोर नोट। तो ई तो एक्चुअल में एक शार्प नोट नहीं है, लेकिन ये डी शार्प के रिस्पेक्ट में इसका जो इंटरवल होगा वो इस एग्जाम्पल में शार्प फोर होगा। So I hope you get my point. So the main thing is, जब हम फ्लैटेड नोट्स कहते हैं तो हम यूजुअली प्रीवियस नोट को मीन करते हैं, और जब हम शार्प नोट्स कहते हैं तो हम नेक्स्ट नोट को मीन करते हैं। That's it. तो शुरू में ही अगर मैं एक क्विक ओवरव्यू दूं तो मेजर स्केल के हर एक नोट से अगर आप उस स्केल को बजाएंगे तो आपको मेजर स्केल के अलग-अलग Modes मिलेगा। That's the main concept. Now let's study this in detail. अभी मेजर स्केल ही आयोनियन मोड है। इस स्केल में जो नोट्स है वो है root, major second, major third, perfect fourth, perfect fifth, major sixth और मेजर सेवेंथ। आप देख सकते हैं इस स्केल में सिर्फ मेजर और परफेक्ट नोट्स ही हैं और कोई माइनर नोट्स नहीं है।
इस वजह से ये मोड काफी हैप्पी साउंडिंग है। आप इस मोड का यूज करके कोई हैप्पी, ब्राइट, रोमांटिक सॉन्ग बहुत ही इजीली कंपोज कर सकते हैं। पर लेट मी टेल यू, ये सिर्फ एक गाइडलाइन है। आपको ऐसा बहुत सारा गाना मिल जाएगा जो मेजर स्केल या फिर आयोनियन मोड में है, लेकिन हैप्पी साउंडिंग नहीं है। और ठीक उसी तरह आपको माइनर स्केल में हैप्पी साउंडिंग गाना भी मिल जाएगा। ये डिपेंड करता है कंपोजर के ऊपर भी कि वो किस तरह से Modes का इस्तेमाल कर रहे हैं, एंड ऑब्वियसली लिरिक्स के ऊपर भी काफी हद तक डिपेंड करता है। लेकिन आप ये सोच सकते हैं कि generally Ionian mode sounds happier and brighter, and the reason being it only has major and perfect notes. So that was the Ionian mode, which is nothing but the major scale, जो हम सभी को ऑलरेडी पता है। Now let's move on to the actual modes of the major scale. पहले कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं और बाद में सीखेंगे कि मोड का क्या यूज है और इसका क्या जरूरत है। पर फिर भी मैं बता देता हूं, different modes give entirely different feel, chord structure etcetera. अलग-अलग Modes अलग-अलग म्यूजिकल फील जनरेट करता है और डिफरेंट कॉर्ड स्ट्रक्चर भी देता है। तो आपको गाना कंपोज करने के टाइम पे सिर्फ मेजर या फिर जो नेचुरल माइनर स्केल है उसके ऊपर डिपेंडेंट नहीं रहना होगा। आप अलग-अलग Modes का इस्तेमाल करके अलग-अलग और बहुत ही स्पेसिफिक फील का गाना कंपोज कर सकते हैं। अभी अगर आप ध्यान देंगे तो आयोनियन मोड में नोट्स के बीच में जो इंटरवल है वो है whole step, whole step, half step, whole step, whole step, whole step, half step, और यही इंटरवल मेजर स्केल को मेजर स्केल बनाता है। तो यहाँ पे अगर हम सी मेजर स्केल या फिर सी आयोनियन मोड को लेंगे तो हमें जो नोट्स मिलेगा वो है C, D, E, F, G, A and B, और फिर दूसरे ऑक्टेव का C, D, E, F, G, A, B and so on. अगर ये इंटरवल चेंज हो जाएगा तो एक मेजर स्केल एक मेजर स्केल की तरह साउंड नहीं करेगा, क्योंकि इंटरवल चेंज हो जाने पे एक्चुअल नोट्स भी चेंज हो जाएगा, राइट। अभी अगर हम मेजर स्केल के सेकेंड नोट को रूट मानते हैं तो आप देख सकते हैं नोट्स के बीच का जो इंटरवल है वो चेंज हो जा रहा है, ये शिफ्ट हो गया। तो हमारा सी मेजर स्केल के एग्जाम्पल में सी मेजर स्केल का दूसरा नोट है डी। तो अगर हम इस डी नोट से सी मेजर स्केल बजाते हैं और डी नोट पे आके खत्म करते हैं तो हमें सी मेजर स्केल के नोट्स से ही एक नया स्केल मिल रहा है, जिसके नोट्स तो सी मेजर के नोट्स से बिल्कुल सिमिलर है, लेकिन दूसरा नोट से शुरू करने पर इन नोट्स के बीच का जो इंटरवल था वो चेंज हो जा रहा है, और इंटरवल चेंज हो जाने से इसे हम मेजर स्केल नहीं कह सकते हैं। ध्यान दीजिए, फर्स्टली ये स्केल हमें मेजर स्केल से ही मिल रहा है और इस स्केल का सभी नोट्स और मेजर स्केल के सभी नोट्स भी एग्जैक्टली सेम है, पर नोट्स के बीच का इंटरवल्स अलग है। सेकेंडली, इस एग्जाम्पल में हमें सी मेजर स्केल के दूसरा नोट से जो नया स्केल मिल रहा है वो है डी डोरियन। तो इसका मतलब सी मेजर और डी डोरियन स्केल का notes are exactly the same. ध्यान दीजिए, सी मेजर और सी डोरियन के नोट्स एक नहीं है।
सी मेजर और इसका दूसरा नोट जो है डी, उसका डोरियन मोड मतलब सी मेजर और डी डोरियन के नोट्स सेम हैं। C major is C D E F G A B and D Dorian is D E F G A B C. तो आप देख सकते हैं सी मेजर और D Dorian both have exactly the same notes, सिर्फ इन दोनों का रूट अलग है। और रूट चेंज करने पे हर एक नोट के बीच का जो इंटरवल था वो भी चेंज हो जा रहा है। या फिर आप कह सकते हैं जो whole step whole step half step whole step whole step whole step half step, ये मेजर स्केल का इंटरवल था, वो शिफ्ट होके अभी whole step half step whole step whole step whole step half step whole step हो जा रहा है। और यही डोरियन मोड के इंटरवल है। तो भले ही डोरियन मोड हमें मेजर स्केल से ही क्यों ना मिल रहा हो, यह एक बिल्कुल नया स्केल है और इस स्केल में जो नोट्स है वो है root, major second, minor third, perfect fourth, perfect fifth, major sixth और माइनर सेवेंथ। तो आप देख सकते हैं इस स्केल का इंटरवल्स मेजर स्केल से बिल्कुल अलग है। सो द पॉइंट इज, एक मेजर स्केल के दूसरे नोट से उस दूसरा नोट का डोरियन मोड मिलता है। और जैसे कि ये नया स्केल हमें मेजर स्केल से ही मिल रहा है, तो इसलिए हम इसे अलग से कोई स्केल ना कहकर मेजर स्केल का ही एक मोड कहते हैं। We do not say Dorian scale but Dorian mode. But basically दोनों ही सेम चीज है। हो सकता है आप मेजर स्केल और डोरियन मोड अलग से सीखे हैं, लेकिन दोनों के बीच में क्या कनेक्शन है वो आपको पता नहीं था, पर अब आपको पता चल गया। अगर हम जी मेजर स्केल लेंगे तो जी मेजर स्केल या फिर जी आयोनियन मोड में जो नोट्स है वो है G, A, B, C, D, E and F sharp. तो जी मेजर स्केल के दूसरा नोट ए से अगर हम जी मेजर स्केल के बाकी नोट्स बजाएंगे तो हमें ए डोरियन मोड मिलेगा। सो जी मेजर और ए डोरियन के सभी नोट सेम हैं। तो ए डोरियन में जो नोट्स है वो भी है A, B, C, D, E, F sharp and G. सिर्फ ये ए नोट से शुरू होके ए नोट पर खत्म होता है और जी मेजर में जी नोट से शुरू होकर जी पर खत्म होता है। सो ए डोरियन में A is the root, B is the major second of A, C is the minor third of A, D and E are the perfect fourth and the perfect fifth and so on. मैं बार बार कह रहा हूं, जी मेजर और जी डोरियन के नोट्स सेम नहीं हैं। जी मेजर और ए डोरियन के नोट्स सेम हैं। मेजर स्केल के दूसरे नोट से जो मोड मिलता है वो उस दूसरा नोट का डोरियन मोड होता है। जैसे कि सी मेजर से डी डोरियन मिल रहा था और जी मेजर से ए डोरियन। आई होप आपको क्लियर हो गया। यहां पे नोटिस कीजिए, डोरियन मोड में थर्ड नोट माइनर है और सेवेंथ नोट भी माइनर है, पर सेकंड और सिक्स्थ नोट मेजर है। तो थर्ड नोट माइनर होने की वजह से ये एक माइनर स्केल है और ये माइनर सेवेंथ नोट और मेजर सिक्स्थ नोट इसे इसका डोरियन फ्लेवर देता है। इसके बारे में हम डिटेल में जब हर एक मोड के ऊपर अलग से वीडियो बनाएंगे तब बात करेंगे। फिलहाल के लिए सिर्फ ये समझ लीजिए कि ये एक माइनर स्केल है, Dorian is a minor scale.
हम यहाँ पे सिर्फ सी मेजर स्केल के एग्जाम्पल लेके समझ रहे हैं, लेकिन ये कॉन्सेप्ट कोई भी 12 नोट के मेजर स्केल के लिए सेम होगा, even for the sharp notes. जैसे कि डी शार्प मेजर स्केल के जो सेकेंड नोट है जो है एफ, तो एफ नोट से अगर हम डी शार्प मेजर स्केल के नोट्स बजाएंगे तो हमें एफ डोरियन स्केल मिलेगा। डी शार्प मेजर और एफ डोरियन के सभी नोट्स एग्जैक्टली सेम होगा, सिर्फ रूट चेंज हो जाएगा और रूट चेंज होने की वजह से ही नोट्स के बीच में जो इंटरवल्स है वो भी चेंज हो जाएगा। यहां तक अगर आप समझ गए हैं तो बाकी के Modes भी आसानी से समझ सकते हैं क्योंकि कॉन्सेप्ट बिल्कुल सेम है। तो मेजर स्केल के थर्ड नोट को रूट मान के अगर उस मेजर स्केल को हम बजाएंगे तो हमें उस थर्ड नोट का फ्रिजियन मोड मिलेगा। तो सी मेजर के थर्ड नोट है ई, तो ई को रूट मान के अगर हम सी मेजर स्केल के नोट्स बजाएंगे तो हमें जो स्केल मिलेगा वो सी मेजर की तरह साउंड नहीं करेगा, क्योंकि remember intervals are more important than the actual notes. भले ही आप अभी भी सी मेजर के नोट्स ही बजा रहे हैं, पर आपने रूट चेंज करके ई कर दिया है और ये रूट चेंज करने पे इस रूट के रेस्पेक्ट में बाकी सभी इंटरवल्स भी शिफ्ट हो जा रहा है और इसीलिए ये सी मेजर की तरह साउंड ना करके ई फ्रिजियन की तरह करेगा। Now Phrygian is another minor scale, या फिर आप कह सकते हैं a minor mode of the major scale. Phrygian mode में जो नोट्स है वो है root, minor second, minor third, perfect fourth, perfect fifth, minor sixth and minor seventh. तो माइनर थर्ड के होने से obviously this is also a minor scale. पर जैसे कि मैंने कहा था कि स्केल में जितना माइनर नोट्स बढ़ेगा स्केल उतना डार्क साउंड करेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस मोड में थर्ड और सेवेंथ नोट के साथ साथ सेकंड और सिक्स्थ नोट भी माइनर है, मतलब इस स्केल में डोरियन से भी ज्यादा माइनर नोट्स है। इसकी वजह से फ्रिजियन बहुत ही डार्क साउंडिंग एक स्केल है। तो सी मेजर, डी डोरियन और ई फ्रिजियन इन तीनों स्केल में ही एग्जैक्ट सेम नोट्स है, लेकिन रूट अलग होने से ये सभी स्केल एक दूसरे से बिल्कुल ही डिफरेंट साउंडिंग हो जाता है। सिमिलरली मेजर स्केल के फोर्थ नोट से हमें लिडियन मोड मिलता है। सी मेजर स्केल के फोर्थ नोट है एफ, तो सी मेजर स्केल से हमें मिलेगा एफ लिडियन। एफ लिडियन में जो नोट्स रहेगा वो है F, G, A, B, C, D and E, which are essentially the same notes as the C major scale, only the root is different. Lydian mode में जो नोट्स है वो है root, major second, major third, augmented fourth, perfect fifth, major sixth and major seventh. तो थर्ड नोट मेजर होने की वजह से this is the major scale, पर इस मोड में आयोनियन या फिर नॉर्मल जो मेजर स्केल है उससे एक डिफरेंस है और वो है कि इस स्केल का फोर्थ नोट भी ऑगमेंटेड है या फिर आप कह सकते हैं शार्प है। So this mode sounds even brighter than the major scale itself. Now similarly, if we move on one step further, then we get the Mixolydian mode, which is the fifth mode of the major scale. Mixolydian में जो नोट्स है वो है root, major second, major third, perfect fourth, perfect fifth, major sixth और माइनर सेवेंथ।
तो ये भी एक मेजर मोड है क्योंकि इसका भी थर्ड नोट मेजर है, पर सेवेंथ नोट माइनर होने की वजह से ये मोड आयोनियन मोड से थोड़ा सा कम हैप्पियर साउंड करता है। From C major we get the G Mixolydian. अभी अगर हम मेजर स्केल के सिक्स्थ नोट को रूट मानेंगे तो हमें मेजर स्केल का रिलेटिव माइनर स्केल मिलता है, जिसे हम एओलियन मोड कहते हैं। सी मेजर स्केल का सिक्स्थ नोट है ए, तो सी मेजर स्केल से हमें मिलता है ए नेचुरल माइनर या फिर A Aeolian mode, and that's why A minor is the relative minor of C major, क्योंकि सी मेजर और ए माइनर स्केल के नोट्स बिल्कुल सेम है। सिमिलरली जी मेजर स्केल के सिक्स्थ नोट है ई, तो जी मेजर स्केल से हमें मिलता है ई माइनर, और इसलिए E minor is the relative minor of G major. तो एओलियन मोड में रहता है root, major second, minor third, perfect fourth, perfect fifth, minor sixth and minor seventh. तो इस मोड में तीन माइनर नोट्स हैं जो है डोरियन से ज्यादा और फ्रीजियन से कम। डोरियन मोड में सिक्स्थ नोट मेजर था और फ्रीजियन मोड में सेकेंड नोट भी माइनर था, तो ये एओलियन मोड बीच का एक माइनर स्केल है। एंड फाइनली मेजर स्केल के सेवेंथ नोट से हमें मिलता है लोक्रियन मोड। इसमें root, minor second, minor third, perfect fourth, diminished fifth, minor sixth और माइनर सेवेंथ नोट रहता है। नोटिस कीजिए इसका फिफ्थ नोट भी डिमिनिश्ड है और इसीलिए ये एक बहुत ही डार्क और डिसोनेंट साउंडिंग स्केल है। ये स्केल नॉर्मली म्यूजिक में उतना यूज भी नहीं होता है। So these are the seven modes of major scale which are Ionian, Dorian, Phrygian, Lydian, Mixolydian, Aeolian and Locrian. और अभी अगर हम म्यूजिकली सोचेंगे तो ये स्केल जिस ऑर्डर में साउंड करता है फ्रॉम ब्राइटेस्ट टू डार्केस्ट वो है Lydian, Ionian, Mixolydian, Dorian, Aeolian, Phrygian and then Locrian. जब हम इस ऑर्डर में सोचेंगे तो gradually the number of minor notes increases and that's why they progressively become more and more darker. ये सिर्फ आपको जानना है जब आप गाना कंपोज करने जाएंगे तब के लिए, पर ये आपके प्लेइंग में हेल्प नहीं करेगा। प्लेइंग में हेल्प करेगा यही ऑर्डर, क्योंकि म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट में एक्चुअली इस ऑर्डर में ही एक के बाद एक Modes रहता है।
सो आई होप कि आपको Modes का जो Theory है वो अच्छे से समझ में आ गया होगा। हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे ये Modes guitar में किस तरह से अप्लाई होता है और किस तरह से ये Modes आपके प्लेइंग में हेल्प कर सकता है। So make sure to watch that video also. और अगर आपको फिर भी कोई डाउट है तो आप मुझे नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं और मैं आपका डाउट क्लियर करने का जरूर कोशिश करूंगा। So that was it for today guys, I will see you in the next video.